और भाई साहब इस गाड़ी की जो कीमत है वो लगभग नब्बे लाख रुपए है। Hey guys, welcome back to my channel. और आज मैं हूँ auto expo twenty twenty three Raipur में। ये रायपुर का पहला auto expo है और इसे ऑर्गेनाइज किया है राडा ने। राडा मतलब रायपुर ऑटोमोबाइल डीलर्स एसोसिएशन। और यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट सारे ब्रांड्स मिल जाएंगे गाड़ियों के और हर रेंज मिलेगी और यहाँ पर हर किसी के लिए सब कुछ है। तो चलिए चल के देखते हैं कि कौन कौन से ब्रांड्स हैं यहाँ पर। यहाँ पर हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं देश की अपनी कंपनी मारुति से। मारुति के यहाँ पर नई वाली सेलेरियो है, वैगन are है और यहाँ पर स्विफ्ट है। और स्विफ्ट का ये रेड कलर मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। और चलते हैं इसके अंदर और आपको दिखाता हूँ। सब कुछ सेम है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। क्लस्टर भी सेम है। अपर जो सिस्टम है वो थोड़ा सा अलग है। एसी सिस्टम मैनुअल है, ये भी we x I model है। और पीछे का जो स्पेस मैनेजमेंट है वो भी सेम है। आप चाहते हैं एक बजट फ्रेंडली कार तो ये है आपकी अपनी मारुति सुजुकी ऑल्टो और ये भी रेड कलर में है, बहुत सुंदर दिख रही है। इसके अंदर चलकर देखते हैं आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। इसके अंदर आपको एक नाइन इंचेस का टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाता है। स्टीयरिंग आपका बेसिक है। स्टीयरिंग में आपको वॉल्यूम कंट्रोल, सिस्टम कंट्रोल और कॉल रिसीव और रिजेक्ट का बटन मिल जाता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ ऐसा दिखता है इसका। ये है एसी के कंट्रोल्स, मैनुअल कंट्रोल्स हैं और काफ़ी बेसिक गाड़ी है। पीछे आप स्पेस देख सकते हैं। और ये है मारुति के एक और सबसे ज़्यादा super selling model Maruti Suzuki Eeco. इसमें भी आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इसका डैशबोर्ड है। ये भी पूरी तरीके से बेसिक डैशबोर्ड है। पीछे यहाँ पर काफ़ी सामान रखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। इतना बड़ा बूट स्पेस है इसका, बहुत ही बड़ा बूट स्पेस है। ये है मारुति सुजुकी इग्नाइट और ये है मारुति की सुजुकी एक्सेल सिक्स। और इसके अंदर मैं आपको चल के दिखा देता हूँ। कुछ इस तरीके का इसका फ्रंट डैशबोर्ड है। स्टीयरिंग मारुति का जो आपका है बेसिक स्टीयरिंग है। यहाँ पर आपको क्रूज कंट्रोल मिलता है, यहाँ पर आपको वॉल्यूम कंट्रोल मिलता है, यहाँ पर आप कॉल रिसीव रिजेक्ट कर सकते हैं। और कुछ इस तरीके का इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। आ, ये मैनुअल मॉडल है तो यहाँ पर आपको गियर लीवर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपका एसी नॉब है, एसी इसका ऑटोमेटिक है। और यहाँ पर आपको वायरलेस चार्जिंग मिल जाता है, यू एस बी पोर्ट है, ट्वेल्व वाट का चार्जिंग सॉकेट है। और पीछे जो है चार पैसेंजर्स आराम से बैठ सकते हैं, कैप्टन सीट्स हैं पीछे। और अब मैं आपको इसका बूट स्पेस दिखा देता हूँ।
कुछ इस तरीके का इसका बूट स्पेस है और ऑलमोस्ट दो सौ पचास लीटर्स का बूट स्पेस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों सीट्स जो हैं फिफ्टी फिफ्टी स्प्लिट्स हो जाती हैं और ये हाइब्रिड मॉडल है तो ये गाड़ी आपको ऑन रोड लगभग पंद्रह लाख पचास हज़ार में मिल जाती है। देख लेते हैं मारुति की एक और प्रीमियम गाड़ी मारुति सुजुकी बलेनो। ग्लेंजा और बलेनो ऑलमोस्ट सेम ही होती हैं। और ये आप देख सकते हैं इसका इंटीरियर। और मारुति का जो ये बेसिक स्टीयरिंग है ये तो सभी गाड़ियों में सेम होता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ ऐसा है इसका। और यहाँ पर आपको टेन इंच का डिस्प्ले मिल जाता है। ये इसका ऑटोमेटिक ए सी है और ये गाड़ी मैनुअल है ये भी, तो इसका कुछ इस तरीके का हैंडल है। और इसमें स्पेस सिर्फ स्विफ्ट से थोड़ा सा ज़्यादा है। अब देख लेते हैं ये किया की ये गाड़ी, ये है किया कार्निवल, बहुत ही लंबी गाड़ी है और ये ऑटोमेटिक वर्जन है। देखते हैं इसका लॉक ओपन है कि नहीं। नहीं, ये लॉक्ड है, लेकिन फिर भी मैं आपको इसको बाहर से ही दिखा देता हूँ। इसके जो डोर्स है ये ऑटोमेटिकली ओपन होते हैं। अब आ जाते हैं टोयोटा की प्रीमियम गाड़ी टोयोटा हाइलक्स की तरफ। आपको ये गाड़ी अंदर से दिखा देता हूँ कि कैसी दिखती है। ऑलमोस्ट तो ये फॉर्च्यूनर जैसी ही होगी। ये मैनुअल मॉडल है तो यहाँ पर आपको गियर लीवर मिल जाएगा, टच स्क्रीन है टेन इंचेस का, ए सी के कंट्रोल्स हैं और ये आपके ए सी वेंट्स हैं। और कुछ इस तरीके का इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिखता है। ये आपका स्टीयरिंग है, यहाँ पर आपका ऑडियो कंट्रोल्स हैं और आपका यहाँ पर क्रूज कंट्रोल है। ये है वाइपर कंट्रोल्स, ये हेडलाइट कंट्रोल्स, तो ये आपका विंडो कंट्रोल्स हो गए हैं। और ये पीछे वाली सीट्स हैं और पीछे वाली सीट्स के पीछे भी कुछ है, वो मैं आपको चल के दिखाता हूँ। चलते हैं इसके पीछे की तरफ और ये देख ले सकते हैं आप कि प्रॉपर कैंपिंग करने के लिए गाड़ी है।
सर आपका ऑटोमेटिकली कवर अप हो जाएगा रिमोट से ही।
ओके, तो ये आप देख सकते हैं ये जो बूट है ये ऑटोमेटिकली कवर होता है। जो गाड़ी की मेन कीज़ है उसी में ही स्विच है, उससे आप कंट्रोल कर सकते हैं लॉक अनलॉक कीज़ से।
लॉक अनलॉक कर सकते हैं और इसमें लाइट्स भी है अंदर में।
अच्छा, बूट के अंदर लाइट्स हैं। और ये ऑलमोस्ट कितने लीटर का होगा?
ऑलमोस्ट आप इसमें ना वेट कर सकते हैं सेवन हंड्रेड फिफ्टी लीटर्स तक।
सेवन फिफ्टी लीटर्स का है ऑलमोस्ट। ये टैंक जैसा है
राइट साहब,
और अंदर आपको एल ई डी लाइट्स भी मिल जाती हैं अगर आप रात में कुछ करते हैं तो। और सर इसका ऑन रोड प्राइस कितना होगा?
On forty four
forty four के आसपास है। और गाड़ी देखने में बहुत ज़्यादा रगेड है। आप इसके अलॉय व्हील्स देखिए, गाड़ी का ओवरऑल लुक देखिए। और अब मैं आपको दिखा देता हूँ रेंज रोवर, कुछ इस तरीके का इसका लुक है। सिक्सटीन इंच के अलॉय व्हील्स आते हैं इसमें और आउटर लुक कुछ ऐसा है इसका गाड़ी का। तो अब चलते हैं इस गाड़ी के अंदर की तरफ। तो इस तरीके का कुछ इसका लुक है गाड़ी का, ये आप देख सकते हैं।
भाई साहब बहुत ही प्रीमियम गाड़ी है ये तो। गियर नॉब है, ऑटोमेटिक गाड़ी है। यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। और ये इसका एक ट्वेल्व इंचेस का डिस्प्ले है। ये आपका स्टीयरिंग है, स्टीयरिंग में आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। इस साइड आपको हेडलाइट कंट्रोल मिल जाते हैं, इस साइड आपको वाइपर कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और ये आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जिसमें शो हो रहा है battery low, please start the engine. और यहाँ पर आपको दरवाजे के सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और कुछ इस तरीके की है ये गाड़ी। इसमें आपको सनरूफ भी मिल जाता है जो कि पैनोरामिक सनरूफ है, ये आप देख सकते हैं। और पीछे भी काफ़ी अच्छा खासा स्पेस है इसमें। और भाई साहब इस गाड़ी की जो कीमत है वो लगभग नब्बे लाख रुपए है। और इसका रियर आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा स्पेस दिया हुआ है इसमें। और अब चलते हैं इसके बूट के तरफ। तो भाई काफ़ी हैवी दरवाज़ा है।
कौन है हमारे साथ? आ जाओ तुम तीनों, आ जाओ तुम तीनों, आ जाओ जल्दी से, जल्दी, कम फास्ट फास्ट फास्ट, जल्दी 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 जल्दी। हो गए आठ लोग हो गए। रिंगा रिंगा रोजेस सर्कल मत देखना, हाथ ना छोड़े बस। हाँ हाँ ओके, पहले सर से निकाल लो। हाँ very good, yeah you can help each other. ऐसे हाथ बस छोड़ना नहीं भाई, उसको पैर से तो निकालने दे। वेरी नाइस, हाँ ओके ग्रेट।
और यहाँ पर आपको ई रिक्शा भी देखने को मिल जाएगी, माल वाल ले जाने के लिए बहुत सही चीज़ है आजकल ये चलती है। और ये पैसेंजर की ई रिक्शाज हैं। और ये इब्लू कंपनी की ई रिक्शा है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है हमारे न्यू रायपुर में ही होती है। इसका प्राइस almost one point nine lakhs होता है।
अच्छा नहीं खेला है इसने। दो दोस्त भी आ सकते हैं।
लग्जर गाड़ियों, लग्जरी गाड़ियों के अलावा आपको यहाँ पर ये सब भी देखने को मिलता है। हैवी अर्थ मूवर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। ये आप देख सकते हैं जे सी बी कंपनी की ये गाड़ियाँ हैं, हैवी अर्थ मूवर्स हैं। और
हम और तुम तो उड़ गई नींदे रे, एक हो गए हम और तुम तो उड़ गई नींद।
और इसके अलावा यहाँ पर टाटा के गुड्स व्हीकल्स भी हैं यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं ट्रक्स हैं। और ये है Maruti Suzuki Ertiga, same X L six जैसी ही है, लेकिन इसके अंदर जो फीचर्स मिलते हैं आपको वो थोड़े से अलग है। यहाँ पर क्रूज़ कंट्रोल है, ये स्टीयरिंग उल्टा है, यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल्स हैं और एक टच स्क्रीन मिलता है आपको टेन इंचेस का। ये मैनुअल गाड़ी है तो आपका गियर लीवर मिल जाता है। और ये ए सी वेंट्स हैं यहाँ पर। और ये पीछे का कुछ स्पेस ऐसा है यहाँ पर। यहाँ पर आपको एक स्टोरेज मिल जाता है, ये आप देख सकते हैं। और बाकी पूरा बेसिक फीचर्स है, इसको आप आगे पीछे कर सकते हैं अपने हिसाब से। ये इसका ग्लव बॉक्स है और इसमें पुश स्टार्ट बटन है। अब हम आ गए हैं बहुत महंगी वाली बी एम डब्ल्यू के सामने और इसके दो मॉडल्स हैं यहाँ पर, the two और the three. तो the three इसका आउटर लुक कुछ ऐसा है, अलॉय व्हील्स आप देख सकते हैं कितने सुंदर हैं और ये इसका outer look है।
Thank you, thank you so much ma'am.
अभी ये गाड़ी Open नहीं है तो हमको ये ऐसा बाहर से ही देखनी पड़ेगी।
Alright, अभी आए हैं आप, very nice, lovely, okay.
ये है Hyundai Alcazar. Hyundai Alcazar almost Creta जैसी, क्रेटा का ही बड़ा वर्जन है। यहाँ पर आपको विंडो के सारे कंट्रोल्स मिल जाएंगे और ये है कुछ इस तरीके का इसका इंटीरियर। यहाँ पर आपको लाइट्स मिल जाती हैं। ये सीट्स इसकी सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट हैं, किसी ने स्प्लिट करके रखी हुई है। और यहाँ पर आपको स्टोरेज मिल जाता है। भी वायरलेस चार्जिंग है, ट्वेल्व what का, वन एटी वॉट्स का सॉकेट है और ये यू एस बी सॉकेट है। यहाँ पर ये पार्किंग ब्रेक है, ऑटोमेटिक पार्किंग ब्रेक है, ऑटो हिल होल्ड असिस्ट है। ये मैनुअल गियर्स है, मैनुअल मॉडल है ये। और यहाँ पर आपका वॉल्यूम कंट्रोल्स हैं, यहाँ पर आपके क्रूज कंट्रोल के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ये वाइपर Hyundai में उल्टा होता है सिस्टम। और यहाँ पर हेडलाइट कंट्रोल्स हैं। तो सुजुकी ग्रैंड विटारा,
क्या कर सकते हैं अभी, है ऐसे ही, ठीक है।
यहाँ पर आपको टेन इंचेस का टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाता है। और यहाँ पर इसका ग्लव बॉक्स भी काफ़ी डिसेंट साइज़ का है। मैनुअल वर्जन है तो यहाँ पर गियर नॉब है और यहाँ पर आपको स्पेस मिल जाता है। ये कुछ इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। यहाँ पर आपको वॉल्यूम कंट्रोल्स मिल जाते हैं, या आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाते हैं, आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है। ये कुछ विंडो के कंट्रोल्स हैं, बेसिक मारुति वाली चीज़ें हैं इसमें। और यहाँ पर आपको automatic I R V M, interior rear view mirror, और यहाँ पर आपको सनरूफ भी मिल जाती है और पैनोरामिक सनरूफ है ये। और अब देख लेते हैं, ये है आई ट्वेंटी नया मॉडल। आ, ये ऑलमोस्ट दस के आसपास आपको पड़ती है, टॉप मॉडल है। टॉप मॉडल में आपको टेन इंचेस का डिस्प्ले मिल जाता है। इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है और यहाँ पर आपका म्यूजिक ऑडियो कंट्रोल्स हैं, ये क्रूज कंट्रोल है, मैनुअल गियर्स हैं। और यहाँ पर आपको इसमें भी स्पेस मिल जाता है, ये आप देख सकते हैं। और ये इसका ग्लव बॉक्स, ये भी काफ़ी डिसेंट सा है। और यहाँ पर भी आपको कोल्ड ग्लव बॉक्स मिलता है, मतलब यहाँ पर आप अपना पानी, कोल्ड ड्रिंक वगैरह जो है ठंडा कर सकते हैं। और इसमें जो आपको I R V M मिलता है ये है ऑटोमेटिक I R V M, ये ऑटोमेटिक डिम होता है। और इसमें आपको सनरूफ मिलता है, पैनोरामिक नहीं है लेकिन सनरूफ है, आप देख सकते हैं। और पीछे का आपको दो हेडरेस्ट मिल जाते हैं, बीच में आर्मरेस्ट मिल जाता है और रियर वाइपर मिल जाता है, रियर वॉशर मिल जाता है, डिफॉगर मिल जाता है। ये जो लाइंस हैं ये डिफॉगर है, रियर डिफॉगर। तो ये काम कैसे करती है, जब आप डिफॉगर ऑन करते हैं तो ये जो लाइंस हैं ये कॉपर लाइंस होती हैं और ये गर्म होती है, जिसकी वजह से इसके ऊपर से फॉग हट जाता है। तो ये ऐसे काम करता है। तो अब मैं आ चुका हूँ फॉक्सवैगन के शोरूम में और ये देखिए गोल्डन कलर की गाड़ी फॉक्सवैगन। इसका नाम तो मुझे नहीं पता लेकिन देख लेते हैं।
ये है फॉक्सवैगन वर्चुस, यहाँ पे वर्चुस की बैजिंग दी हुई है और गोल्डन कलर में काफ़ी सुंदर लग रही है। इसके अंदर चलकर देखते हैं। इस तरीके का इसका इंटीरियर है। यहाँ पर आपको इसमें भी सारे विंडो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ये लॉक का लॉक अनलॉक का स्विच है। कुछ इस तरीके की गाड़ी है। ये इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है और इसमें यहाँ पर लेफ्ट साइड आपको हेडलाइट कंट्रोल्स मिल जाते हैं, राइट साइड आपको वाइपर कंट्रोल्स मिल जाते हैं और कुछ इस तरीके का इसका स्टीयरिंग है। यहाँ पर आपको क्रूज़ कंट्रोल है और इस तरफ आपका ऑडियो कंट्रोल्स हैं कॉल्स वगैरह के लिए। और ये मैन ऑटोमेटिक है तो इसका गियर नॉब कुछ ऐसा है। ये आपके मैनुअल ए सी है, ये ए सी वेंट्स हैं और यहाँ पर ये ऑलमोस्ट दस डिस्प्ले मिल जाता है। और ये कुछ इसका ग्लव बॉक्स इस तरीके का है, कूल्ड नहीं है यहाँ पर और काफ़ी सुंदर इंटीरियर है इस गाड़ी का। और कैप्टन सीट्स हैं, यहाँ पर आपको स्पेस मिल जाता है इस गाड़ी में। और रियर सीट्स हैं, ये रियर सीट्स में आपको तीन हेडरेस्ट मिल जाते हैं, बीच में एक आर्मरेस्ट मिल जाता है। और अब मैं आ चुका हूँ बी वाई डी के सामने। बी वाई डी एक चाइनीज़ ब्रांड है, इसका ये एक इलेक्ट्रिक व्हीकल है और देखने में तो काफ़ी सुंदर है, थोड़ी सी आई ट्वेंटी जैसी लगती है, आई ट्वेंटी से थोड़ी बड़ी लगती है। और अब मैं आ चुका हूँ महिंद्रा के शोरूम में। ये रलास मोटर है और महिंद्रा की सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ टी यू वी। काफ़ी रगेड गाड़ी है ये, कुछ इस तरीके की है, काफ़ी रगेड है, बेसिक है एकदम। ये देखिए आप कितना ज़बरदस्त बड़ा हैंडल और कुछ इस तरीके की इसकी स्टीयरिंग है, एकदम बेसिक है। मतलब आपको आप अंदर बैठेंगे तो पूरी ट्रैवलिंग वाली गाड़ी की फील आएगी। ग्लव बॉक्स काफ़ी छोटा है इसका और ये फाइव सीटर है, नॉर्मल दो हेडरेस्ट हैं इसमें, लेकिन पीछे चार बंदे आराम से बैठ सकते हैं, पतले पतले, मोटे अगर हों, थोड़े हेल्दी हों तो तीन भी बैठ सकते हैं आराम से। गाड़ी की चौड़ाई काफ़ी ज़्यादा है और यहाँ पर आपको डैशबोर्ड में भी काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है, आप देख सकते हैं। और पूरा हार्ड टच है ये। अब आ जाते हैं महिंद्रा X U V four hundred की तरफ। ये महिंद्रा की इलेक्ट्रिक व्हीकल है, ई वी, और दिखने में काफ़ी सुंदर है ये और काफ़ी कुछ X U V three hundred जैसी दिखती है। और ये है महिंद्रा की नई Scorpio
Thank you, thank you so much.
भाई, लेकिन स्कॉर्पियो का जो पहले का लुक था वही ज़्यादा अच्छा था, ये थोड़ा सा प्रीमियम लुक आ गया इसमें।
Island D R L with L E D headlamp का सबसे बड़ी
गाड़ी तो सौ मीटर है।
तो कार्स के साथ साथ आपको यहाँ पर बाइक्स देखने को भी मिल जाती हैं। सारे ब्रांड्स की बाइक हैं यहाँ पर, सुजुकी, होंडा और यहाँ पर यामाहा का शोरूम है और ये बाजू में रॉयल एनफील्ड भी है। वहाँ पर मैंने आपको दिखाई थी बहुत महंगी वाली कार और अब मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ बहुत महंगी वाली बाइक जो कि बी एम डब्ल्यू की बाइक्स हैं।
तो तेरा ए सी दब जाएगा, इसमें दब जाएगा।
और ये है मोटो व्लॉगर्स की सबसे पहली पसंद B M W G S. इसको आपने बहुत सारे मोटो व्लॉगर्स के साथ देखा होगा। ये है ऑडी क्यू थ्री। अभी इस गाड़ी के अंदर चलकर देखते हैं। ओ भाई साहब, ऑडी के अंदर देख सकते हैं कुछ इस तरीके का है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और यहाँ पर इसका बिग ट्वेल्व इंचेस का डिस्प्ले, ये इसके ए सी वेंट्स हैं और यहाँ पर है इसका ग्लव बॉक्स जो कि काफ़ी बड़ा है। इसमें लाइट्स भी हैं और कूल्ड ग्लव बॉक्स है ये। और यहाँ पर कुछ है वो समझ में नहीं आ रहा क्या है। और कुछ इस तरीके की है। ये है ऑडी का लोगो। यहाँ पर आपके ऑडियो कंट्रोल्स हैं और यहाँ पे आपके कॉलिंग कंट्रोल्स, क्रूज कंट्रोल्स हैं, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपका मिरर कंट्रोल है और विंडो कंट्रोल्स हैं। ये आपका लॉक है यहाँ पर। और ये ऑटोमेटिक गाड़ी है, ऑडी सारी ऑटोमेटिक ही आती हैं, ऑटोमेटिक ही आती हैं। और यहाँ पर आपका स्टार्ट स्टॉप बटन है। यहाँ पर आपको कुछ स्पेस मिल जाता है। यहाँ पर बॉटल होल्डर है और ये इसका पार्किंग जैसा बी एम डब्ल्यू में दिखा था मुझे वैसा ही है ये। और कुछ इस तरीके की इसकी सीट्स हैं। यहाँ पर रियर ए सी वेंट्स हैं जिसको आप एडजस्ट भी कर सकते हैं, एडजस्टमेंट है। और यहाँ पर आपके लिए आर्म रेस्ट भी दिया हुआ है। आर्म रेस्ट के साथ साथ आप कुछ अपना सामान भी यहाँ पर रख सकते हैं, बॉटल होल्डर है। आपको दो कलर्स में यहाँ पर देखने को मिलती है, ये है ब्लू कलर और एक पीछे है वाइट कलर। और ये आपको ऑन रोड पड़ जाती है सिक्सटी टू लैक्स की। और ये है टाटा की हैरियर, ये है टाटा का टैंक, इसको बोल सकते हैं। काफ़ी सॉलिड गाड़ी है, आप देखने से ही काफ़ी सॉलिड लगती है। इसके अंदर चलकर देखते हैं। इस तरीके का इसका इंटीरियर है। यहाँ पर भी आपको ट्वेल्व इंचेस का डिस्प्ले मिल जाता है। यहाँ पर सारे आपके ऑडियो कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे क्रूज कंट्रोल है, आ, कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। ए सी आपको ऑटोमेटिक मिलता है यहाँ पर। ये गियर नॉब है और यहाँ पर आपका ये मेरे ख्याल से वायरलेस चार्जिंग है, यू एस बी पोर्ट है, आ, ये पार्किंग है। और यहाँ पर भी आपको स्टोरेज मिल जाता है। हाँ, ये ओपन हो गया। आ, ये कुछ इस तरीके का स्टोरेज है। यहाँ पर भी आपको यू एस बी मिल जाएगा, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा। और यहाँ पर बॉटल होल्डर है। और इसका ग्लव बॉक्स मैं आपको दिखाऊं, इसका ग्लव बॉक्स भी काफ़ी बड़ा है और यहाँ पर भी आपको लाइट्स मिल जाती हैं और कूल्ड नहीं है ये।
और यहाँ पर आपका विंडो कंट्रोल्स हैं। और टाटा की आजकल सारी गाड़ियों में जो मिरर कंट्रोल्स हैं वो यहाँ पर आते हैं। आप अपने जो ओ आर वी एम है वो यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और इसका ये automatic I R V M, और इसमें आता है पैनोरामिक सनरूफ, आगे से लेके पीछे तक पूरा सनरूफ आता है। चुका हूँ जीप के शोरूम के सामने। जीप ये है जीप मेरिडियन। तो कुछ इस तरीके का इसका साइड लुक है और अंदर चलकर देखते हैं। ये आप देख सकते हैं क्या प्रीमियम लुक है यार गाड़ी का। ये ऑटोमेटिक ए सी कंट्रोल्स हैं इसके, और यहाँ पर आपको एक ट्वेल्व इंच का डिस्प्ले मिल जाता है। और इस गाड़ी का जो ऑन रोड प्राइस है वो ऑलमोस्ट पचास लाख के आसपास है। और यहाँ पर आपको जीप का लोगो मिल जाता है। ये क्रूज कंट्रोल है, ये वॉल्यूम कंट्रोल है, ये सामने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, और यहाँ पर आपके वाइपर कंट्रोल्स हैं, यहाँ पर हेडलाइट कंट्रोल्स है, ये आपके हैं विंडो कंट्रोल्स। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सॉफ्ट टच मटेरियल है, ये हार्ड टच है। और ये जो आप डैशबोर्ड देख रहे हैं ये काफ़ी बड़ा डैशबोर्ड है, ऑटोमेटिक I R V M है इसमें, और पैनोरामिक सनरूफ है जो कि पूरी पीछे तक जाती है। और आप देख सकते हैं इसमें जो सीटिंग अरेंजमेंट है वो सेवन सीटर है, तो आराम से इसमें सात लोग बैठ सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था raipur का auto expo. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।